जय हिंद दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हमारी दीवारों पर भाई साहब हमें करना है Luxury paint, तो हमें क्या क्या दोस्तों करना है। Luxury paint करने से पहले हमें क्या क्या दीवारों को बेस बनाना है ताकि हमारा जो Luxury paint वो सही से काम करे, या फिर Luxury paint का खर्चा कितना होता है, कितनी मेथड है, सब कुछ बताएंगे। या फिर दोस्तों अगर आप लोग एक normal paint करेंगे तो Luxury paint के मुकाबले से कितना गुना झमेला कम होता है, क्योंकि जाहिर सी बात है दोस्तों, एक normal paint और एक Luxury paint दीवारों को करने का आसमान और जमीन की अंतर है, है ना। तो उसी अंतर को हम लोग जानेंगे आज कि आखिर अंतर तो है तो कितना अंतर है दोस्तों, और क्या क्या दोस्तों हमें स्टेप फॉलो करना है नॉर्मल और Luxury paint में। तो दोस्तों मैं आपको सीधे बता दूं कि अगर आप लोग एक लग्जरी क्वालिटी का paint खरीदेंगे तो 600 रुपया से लेकर 1000 रुपया के बीच में आपको एक लीटर paint मिलेगा। ये जमीन हकीकत है दोस्तों। छः से छः सौ रुपया से लेकर एक हजार रुपया अगर आपके पास है तो आपको सिर्फ एक लीटर paint मिलेगा। तो इसी से 20 लीटर बाल्टी का आप लोग अंदाजा लगा सकता है कि Luxury paint का इतना रुपया खर्चा होगा। और अगर आप लोग आप लोग एक low cost सबसे ज़्यादा लोअर कैटेगरी का paint करेंगे तो अप्रोक्स तीन हजार रुपया में आपको 20 लीटर का एक बाल्टी मिल जाएगा। दोस्तों मैं इंटीरियर paint की बात कर रहा हूँ। तीन तीन हजार में एक यानी कि डेढ़ सौ, एक सौ सत्तर रुपया में आपको एक लीटर paint मिल जाएगा लो क्वालिटी का। अगर आप लोग मिड रेंज का paint खरीदेंगे तो 450 से लेकर 500 रुपया के बीच में आपको मिड रेंज का अच्छा paint मिल जाएगा। तो शुरुआत करेंगे low cost paint से। देखिए दोस्तों, low cost paint में हमें ज़्यादा बेस बनाने का दीवारों को ज़रूरत नहीं होता है। एक तो हम लोग एक सस्ता वाला paint करेंगे, सस्ता paint का लाइफ दोस्तों कितना होता है, जो अगर सबसे ज़्यादा लो कैटेगरी का paint करेंगे लाइक एशियन पेंट का ट्रैक्टर स्पार्क, तो दो ढाई साल कंपनी का paint का लाइफ देता है। तो जरा सोचिए कि दो ढाई साल बाद ये paint धीरे धीरे फेड होना स्टार्ट हो जाएगा, paint का जो काला चमक है वो चले जाएगा। तो जाहिर सी बात है दीवार को हमें अच्छे से बेस का खर्चा ही क्यों करना है, सीधे हम लोग दो कोट दीवार पर वॉल प्राइमर कर देंगे, फिर paint कर देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। और अगर हम अगर दोस्तों सोच रहा है कि वॉल पुट्टी कर देंगे, फिर दो कोट का वॉल प्राइमर करेंगे, फिर ट्रैक्टर स्पार्क करेंगे, तो दोस्तों खर्चा ज़्यादा होगा, लेकिन कुछ ही दिनों में paint फेड हो जाएगा। बाद में आपको फिर रिपेंट करना होगा, रिपेंट करेंगे तो फिर paint नया हो जाएगा। ये नॉर्मल क्वालिटी का paint में होता है। और अगर आप लोग एक लग्जरी क्वालिटी का paint खरीदेंगे और तो दीवारों को सबसे पहले दोस्तों कंपनी का गाइडलाइंस क्या आपने दिखा है, कंपनी एक Luxury paint का सपोज़ पाँच सात साल वारंटी देता है, लेकिन कंपनी की दी हुई जो स्टेप है वही फॉलो करके paint को अप्लाई करेंगे, फिर आपको पाँच से सात साल लाइफ मिलेगा। कंपनी क्या बोल रहा है दोस्तों, आप लोग लाइक एशियन पेंट का किसी भी Luxury paint को उठा लो, सबसे पहले आपको एक एक कोट का करना होगा दोस्तों। क्या जिसे भी Luxury paint खरीदेंगे, Luxury paint का एक अलग सा प्राइमर होता है। लाइक हम लोग हम हमें पता है कि एशियन पेंट का इंटीरियर और एक्सटीरियर का दो ही प्राइमर आता है और दो ही डैम सीट प्राइमर आता है, लेकिन Luxury paint में एक बेस कोट होता है। वही लाइक आप लोग रॉयल का एशियन पेंट का रॉयल का Luxury paint करेंगे तो रॉयल का बेस कोट होता है दोस्तों, उसी बेस कोट को आपको करना है। जाहिर सी बात है नॉर्मल प्राइमर के मुकाबले से बेस कोट जो प्राइमर होता है उसका जो कॉस्ट है वो ज्यादा होता है, क्योंकि Luxury paint में दीवारों को जान डालना है और जान डालने के लिए हमें खर्चा ज्यादा करना है बेस कोट में। तो कंपनी क्या कर रहा है, एक कोट पहले करो बेस कोट, फिर दो कोट का एक्राइलिक वॉल पुट्टी करो। ठीक है आप दोस्तों, आप लोग रॉयल का Luxury paint में अगर नॉर्मल वॉल पुट्टी करेंगे तो उतना ज्यादा आपको फिनिशिंग नहीं मिलेगा। आप लोग अगर सोच रहा है कि भैया हम लोग नॉर्मल वॉल पुट्टी करेंगे और Luxury paint करेंगे, तो जो ये आपका आ, दोस्तों बिल्कुल आप लोग गलत है, क्योंकि जाहिर सी बात है Luxury paint आप लोग इसीलिए कर रहा है ताकि आपकी दीवार बहुत ज्यादा चमके, जो कि नॉर्मल वॉल प्राइमर में बिल्कुल भी नहीं चमकेगा। हमें एक्राइलिक वॉल पुट्टी करना है दो कोट, करने के बाद फिर एक कोट का रॉयल बेस कोट करना है, करने के बाद फिर दो कोट का हमें दो से तीन कोट हमें Luxury paint करना है। तो मेथड क्या हुआ दोस्तों, पहला कोट हमें रॉयल का बेस कोट एक कोट, फिर करना है दो कोट एक्राइलिक वॉल पुट्टी, फिर करना है एक कोट रॉयल का जो बेस कोट प्राइमर होता है, यानी कि कुल मिलाकर प्राइमर हमें दो कोट करना होता है। वॉल पुट्टी से पहले एक कोट रॉयल बेस कोट, फिर दो कोट का वॉल पुट्टी एक्राइलिक, फिर एक कोट वॉल प्राइमर करने के बाद अगर आप लोग Luxury paint में दो चार बेस आता है, लाइक आप लोग अगर लाइट सेट लेंगे तो दो कोट दो कोट में आपका हो जाएगा। अगर आप लोग डार्क की ओर जाएंगे, डीप की ओर जाएंगे तो तीन कोट भी दोस्तों आपका लग सकता है जो आपका Luxury paint है। तो और दोस्तों अगर आपको एक ज़्यादा, जैसे कि शायद हमने देखा है कि जिस शॉपिंग मॉल्स पर या फिर दोस्तों किसी किसी ऑफिस रूम पर देखना है कि paint में ऐसा चिकनाईपन आ रहा है मानो paint में जान डाल चुका है। भैया आप उस paint में पीओपी पाइनिंग और चौक मिट्टी का खेल है, अगर आप लोग चौक मिट्टी और पीओपी पाइनिंग के ऊपर Luxury paint करेंगे तो दिखने में चांद, मतलब paint में जान आ जाएगा। लेकिन मैंने शुरुआत में क्या बताया दोस्तों कि Luxury paint में अगर आप लोग छेड़छाड़ करेंगे तो आपको वारंटी नहीं मिलेगा। कंपनी जो आपको सात साल का वारंटी दे रहा है ना, वो बिल्कुल भी दोस्तों नहीं रहेगा। कंपनी की दी हुई गाइडलाइन से आपको paint करना है। बाद में अगर आपकी paint मान लीजिए कि पीओपी आपने कराया है और पीओपी जो बारिश होता है, बारिश का या फिर आपका दीवार पे नोना सीपेज है तो पीओपी ज़्यादा दिन टिकेगा नहीं। और अगर पीओपी ज़्यादा दिन नहीं टिकेगा तो आपका Luxury paint पूरा उखाड़ के आएगा। फिर आप लोग सोचेंगे कि भैया हमने इतना रुपया खर्चा कर दिया और हमारे Luxury paint पापड़ी बन के निखर रहा है। हाँ तो ऐसा दोस्तों होता है। और जो मिड रेंज का paint होता है, लाइक एशियन पेंट का एप्कोलाइट, इसमें उतना दोस्तों झमेला बिल्कुल भी नहीं होता है। इसमें आप लोग क्या करना, सिर्फ दो कोट का एक्रेलिक वॉल पुट्टी कर दो और ऑयल बेस प्राइमर करो, बेस कोट करने का कोई भी जरूरत नहीं है। ये दो coat wall acrylic wall putty और दो कोट ऑयल बेस प्राइमर करके paint कर दो, लाइक एशियन पेंट की एप्कोलाइट, एप्कोलाइट साइन, एप्कोलाइट एडवांस, ये सारे paint है। 450 रुपया पर लीटर में आपको मिल जाएगा। इस paint पर झमेला भी बिल्कुल नहीं है। लेकिन हाँ, जो Luxury paint का लुक है वो तो नहीं दे सकता, लेकिन आपको काफ़ी हद तक एक अच्छा लुक देगा दोस्तों। खर्चा।